Hello guys, welcome to my YouTube channel. देखिए, इंतज़ार ख़त्म हो गया, होली की सुबह है और हम आ पहुँचे हैं घर के काम को निपटा कर किचन में और ये बन रहा है दही बड़ा। I mean बड़ा बना रही हूँ मैं उड़द दाल का, जिसको मैं दही बड़ा बनाऊँगी बाद में। तो ये उड़द के पकौड़े बन चुके हैं, बन रहे हैं और काम इतना ज़्यादा है, डिशेस इतने ज़्यादा हैं कि मतलब जल्दी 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 काम निपटाना पड़ रहा है। आइटम बहुत ज़्यादा हो गया है और तैयारी तो पूरी हो रखी है, मगर देखते हैं कहाँ तक बना पाती हूँ मैं। तो ये मेरा दही बड़ा मतलब दो तीन ट्रिप मैंने निकाल लिया है और ये लास्ट है। देखिए चटनी भी बन के रेडी हो चुकी है, इमली की खट्टी मीठी चटनी। और ये बहुत देखने से ही बहुत मतलब लजीज टेस्टी लग रहा है देखने में। और ये पुआ में डालने के लिए मूंगफली भुन चुका है, जिसको थोड़ा ज़्यादा रोस्ट करके उसको हम छिलका निकालेंगे और पुए के ग्रेवी में डालेंगे। और इधर देखिए भजिया, प्याज का भजिया बना रही हूँ मैं। और मतलब मेनू आज इतना ज़्यादा है कि जल्दी जल्दी थोड़ा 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 मतलब निपटाना पड़ रहा है मुझे। और ये पुए का भी मैं, मैंने तैयारी कर रखा है फ्रेंड्स। अब पुआ को मतलब थोड़ी देर पहले ही भिंगा का आधा घंटा तक रख देना होता है, ताकि वो बहुत अच्छा से क्रिस्पी और नरम, थोड़ा क्रिस्पी इस टाइप का बने। तो इसलिए मैंने इसको भी घोल के रख दिया है। और ये मेरे प्याज के पकौड़े भी बन के ऑलमोस्ट तैयार हो चुके हैं। और इसके बाद मैं बनाऊंगी मालपुए, जिसको मैंने अच्छे से घोल के रख लिया है फ्रेंड्स। और अभी मैं फ़िलहाल बना रही हूँ प्याज के पकौड़े, जो कि मतलब बहुत सारे ही बनाने पड़ेंगे, क्योंकि सारे दिन कुछ कुछ मेहमान घर में आते रहेंगे। तो और दिन की अपेक्षा आज के दिन कुछ भी सामान ज़्यादा ही बनता है। तो ये मैं देखिए मेरे घर में मेहमान आ चुके हैं और सुबह का ही टाइम है, ज़्यादा दिन चढ़ा नहीं है अभी। और ये मेरा दही बड़ा बन के रेडी हो चुका है। मैं अपने मेहमानों को आ, सर्व करवाने ले जा रही हूँ। और जैसे कि होली का दिन है तो अंदर तो आ, पूरा कलर वगैरह गिर जाएगा, इसलिए मैंने बाहर पोर्च में ही बैठाया है उनको। और ये देखिए मेरे मेहमान लोग खा रहे हैं दही बड़े। ये देखिए कितना प्यार मोहब्बत है। देखिए जो मेरे गेस्ट आए हुए हैं फ्रेंड्स, उनकी मिसेस ही एक ही कटोरी से अपने हस्बैंड को खिला रही है, तो कितना अच्छा लगता है। होली भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। और ये देखिए एक कटोरी में दोनों सब कोई खा रहे हैं, तो देखने में बहुत अच्छा लगता है। ऐसे ही प्यार मोहब्बत बना रहे इन दोनों के बीच में। और ये देखिए मैं उनकी बेटी है, जो कि मेरी बेटी की सहेली भी है, तो ये लोग क्लासमेट हैं मेरी लड़की के। तो बहुत अच्छा लगा, सब लोग आए मेरे घर में, रंग गुलाल अभी तो खेल लिए हैं पोर्च में। और ये हो गया है जाने का समय, और हम लोग ने सोचा कि चलो जाते समय भी थोड़ा सा टचअप दे दिया जाए होली का, तो वही चल रहा है। मैं बिटिया रानी को कलर लगा रही हूँ और ये जाते, जाने का समय हो चुका है तो सोचा कि चलो थोड़ा फ़ोटो शूट कर लिया जाए। तो ये हम लोग का फ़ोटो शूट चल रहा है, ये देख सकते हो, ये मेरी फ्रेंड हो गई है, बहुत अच्छी, बहुत प्यारी फ्रेंड हो गई है फ्रेंड्स। और ज़्यादा दिन का मुलाकात नहीं है, लेकिन हम लोग का दिल बहुत मिलता है, अंडरस्टैंडिंग हो गया है हम दोनों के बीच में। तो अब मेरे गेस्ट का जाने का समय हो चुका है, तो ये हम लोग का होली मिलन हो रहा है, आप देख सकते हो। तो आ, अगर बोला जाए तो बहुत अच्छा लगा और मतलब एक दिमाग में ये भी चल रहा है कि अब घर घर में जो अधूरे काम अटके हुए हैं, जो पकवान बनाने हैं, वो भी जल्दी जल्दी बनाकर कंप्लीट करना है। तो ये मेरे गेस्ट निकल चुके हैं और ये मैं फिर अब दौड़ते भागते किचन में जाऊंगी, जब तक मैं इन सभी को बाय बाय कर देती हूँ। तो ये देखिए मेरे गेस्ट जा चुके हैं और मेरे दिमाग में टेंशन चल रहा है कि मुझे जल्दी जल्दी किचन में जाना है और हाल तो इतना ख़राब हो चुका है। तो मैं ये सब झाड़ लेती हूँ थोड़ा। ये देखिए कितने सारे कलर गिर रहे हैं सबके सर पर से। हम लोगों ने रंगों, रंग से नहीं खेला है, सिर्फ अबीर से ही खेला है फ्रेंड्स। देखिए कैसा कलर है।
फ्रेंड्स, आधी होली हो गई है और आधी बची हुई है, तो हम लोग जा रहे हैं अपने अधूरे काम को ख़त्म करने के लिए। और ये देखिए हालत क्या हो चुका है और घर का हालत। तो मिलती हूँ फिर नेक्स्ट ट्रिप में।
तो एक बार फिर मैं किचन में आ चुकी हूँ, तो मैंने सोचा थोड़ा दही बड़े मैं भी टेस्ट कर लेती हूँ फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो कि मैं दही बड़ा मैंने बाटी में ले लिया है और इसे मैं खा लेती हूँ जब तक, क्योंकि अगर मैं खाती नहीं हूँ तो मतलब भूखे रह जाऊँगी बहुत टाइम तक। और ये छोटी मोटी इंजॉयमेंट चल रही है घर में, देख सकते हो। और जैसे कि बैकग्राउंड में होली का सॉन्ग बज रहा है, तो मैंने इसमें डाला नहीं है होली का सॉन्ग, लेकिन ऐसे बैक बैकग्राउंड में होली का सॉन्ग है, तो इस गाने पर हम लोग बहुत झूम रहे हैं, आ, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है घर में सब खाओ पियो मज़े करो। और ये मेरे गेस्ट आए हुए हैं सेकंड ट्रिप वाले, दोपहर का समय है, तीन साढ़े तीन बज रहे हैं। और देखिए ये मेरी फ्रेंड्स ही है जो कि होली खेलने मेरे साथ में आई है, और एक दीदी है और एक मतलब फ्रेंड्स जैसे ही हैं सब कोई। और ये मेरे गांव वाले हैं जो सब आए हैं मेरे साथ होली खेलने के लिए। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है फ्रेंड्स, आप बोल सकते हो, क्योंकि हम लोग तो हमेशा तैयार होते हैं, इधर जाते हैं उधर जाते हैं, लेकिन इस तरह से कलरफुल होने का साल में सिर्फ एक दिन ही मिलता है। तो मतलब कोई कोई तैयारी नहीं, कुछ नहीं, जैसे तैसे इधर उधर दुनिया भर का जितना भी कलर होता है सब एक दूसरे को लगाते हैं, मज़े करते हैं, खाते हैं पीते हैं, एक दूसरे के घर जाते हैं। तो ये सब देखिए झुंड बनकर मेरे घर में आए हुए हैं और मुझे इधर उधर से सब होली रंग लगा रहे हैं और हम लोग भी एक दूसरे के ऊपर में लगा रहे हैं। तो आ, कहने का मतलब है कि फुल मज़ा आया, फुल एंजॉयमेंट हुआ हम लोग का, एक देख सकते हो।
सबको जब ग्रुप में होके आते हैं फ्रेंड्स तो बहुत ज़्यादा ही मज़ा आता है। और ये देखिए एक आ, एक बहन बोलेंगे उसे तो वो चुपचाप खड़ी है तो मैंने उसे भी पोत दिया है अच्छी तरह से। और जैसे कि मुझे उन सब लोगों ने अच्छे से लगा दिया है तो मैं अपने आप को पहले पूरा झाड़ लिया है बाहर में ही, तब मैं अंदर घुसी हूँ। और ये टाइम हो चुका है कुछ खिलाने पिलाने का तो मैंने किचन से पुए पकवान, पुआ, जैसे कि डिश बहुत सारे थे तो मैंने सब में से थोड़े थोड़े सब लेकर आई हूँ और बाहर निकल चुकी हूँ और मैं सभी को बोल रही हूँ कि चलो चलो थोड़ा खा लो। तो आधे अंदर बैठे हैं सीढ़ी पे आधे बाहर बैठे हैं तो मैं सबको बोल रही हूँ कि चलो आ जाओ, सब एक साथ हो जाओ, क्योंकि सबके, सबको अलग अलग इंडिविजुअल देना मुश्किल है। तो मैंने एक साथ ही लाकर रख दिया है सबको। और जैसे कि दिन भी, दोपहर का समय है, लेकिन धूप उतनी ज़्यादा कड़क नहीं है तो बहुत अच्छा लग रहा है बाहर ग्राउंड में ही बैठना। तो हम सब बैठे हुए हैं और बहुत मज़ा आ रहा है। और जैसे कि मतलब समय के साथ साथ होली भी ख़त्म हो रहा है और मेहमान लोग आए हैं, मैं, मेरा खाना पीना चल रहा है। तो फ्रेंड्स, साल में एक बार ही इस तरह का मतलब मेहमान नवाजी करने का मौका मिलता है। हम दूसरे के घर जाते हैं और दूसरे लोग हमारे घर में आते हैं तो कहने का मतलब लग, बहुत अच्छा लगता है इस तरह का गेट टुगेदर हो जाता है तो। तो अब देख सकते हो कि सब मिलजुल कर खा रहे हैं। सब लोग मेरे थाली प्लेट से सामान निकाल कर अपनी अपनी जगह में बैठ कर खा रहे हैं। और मैं सबको बोल रही हूँ कि सब लोग आ जाओ बच्चों, सब लोग तुम लोग ले लो। तो सब लोग मिलकर ले रहे हैं। और मैं मैं पूछते रह रही हूँ कि अगर तुम्हें कुछ और चाहिए, आप लोग को कुछ और चाहिए तो बोलो, मैं ला देती हूँ। और जैसे कि अभी गिलास में पानी देना मुश्किल है तो मैंने अपने बच्चे को बोल दिया, बेटा आप बोतल में ही लेकर आओ तो उसी से पानी पी लिया जाएगा। और जैसे कि हम लोग तेल का सामान खाते हैं बहुत ज़्यादा ऑयली तो प्यास बहुत ज़्यादा लगती है। तो मैंने बहुत सारे बोतल यहाँ पर रख दिए हैं पानी के। और सब लोग मन लगा कर खा रहे हैं फ्रेंड्स और मज़े कर रहे हैं तो लग तो बहुत अच्छा रहा है। आप देख सकते हो। इसके बाद मुझे भी एक दो घर जाना है। आ, जो लोग एक दो लोग जो नहीं आए हैं उनके घर में मुझे मैं भी चले जाती हूँ मैं सोचती हूँ। फिर वहाँ से आकर तो मतलब फ्रेश होना ही होगा। थोड़ी घर की भी साफ़ सफाई करनी पड़ेगी। तो ये देखिए सब लोग को मैं खिला रही हूँ पूछ पूछ कर। और ये देखिए बच्चे लोग भी आते हैं मज़ा करते हैं एंजॉय करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और देखिए सब लोग बोल रहे हैं कि मतलब आप भी आइएगा, आप भी आइएगा, कोई थोड़ी दूर के हैं या फिर कोई थोड़ी ज़्यादा दूर के हैं तो सब लोग उस तरफ़ से ग्रुप बना कर आए हैं। और मुझे ऐसे अकेले मतलब इधर के लोग अगर उधर जाते हैं तो उसके साथ जाना अच्छा लगता है तो ऐसा मैं भी जाती हूँ शाम के समय में। तो आप देख सकते हो सब एंजॉयमेंट चल रहा है और मज़ा तो बहुत ज़्यादा आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि सबको यहीं पर मतलब रोक के रख लूँ।
तो देखिए, मैंने एक चीज़ मिस कर दिया फ्रेंड्स। आज मुझे अगर टाइम मिलता या याद रहता तो मैं बॉक्स वगैरह बजा देती, लेकिन ऐसा मुझे मतलब सबके जाने के बाद से मैंने, मुझे याद आया कि ऐसा करते तो थोड़ा और ज़्यादा मज़ा आता, तो ये हो ना सका। आ, ये प्लानिंग हम शायद नेक्स्ट ईयर कर सकते हैं। तो अगर हम इस साल की ही बात करें तो फुल मज़ा आया, फुल एंजॉयमेंट हुआ। और ये मेरी थाली भी ख़त्म हो चुकी है, मैं सबको दे रही हूँ घुमा घुमा कर। जितने भी बचे हुए आइटम हैं मैंने बोला कि सबको ही खा कर ख़त्म कर दो और बचा हुआ नहीं रहना चाहिए। तो सब लोगों ने बहुत प्यार से मेरा बनाया हुआ सभी चीज़ का, चीज़ को खाया, उसकी तारीफ़ करी, तो बहुत अच्छा लगा। और सबको, सबके घर में तो फ्रेंड्स यही बनता है, लेकिन एक दूसरे के घर में जाकर खाते हैं, सबके दूसरे के घर में घर का टेस्ट करते हैं तो ऑलमोस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो ये सब जाने की तैयारी हो रही है अब आ, मतलब वो लोग नेक्स्ट घर जाएंगे, तो सब लोग मेरे से विदा ले रहे हैं, टाटा बाय बाय हो रहा है, ताकि हम नेक्स्ट ईयर फिर से मिलें। और ये मैं सारे प्लेट्स वगैरह लेके घर में जा रही हूँ, अब देख सकते हो। और समझिए कि होली कंप्लीट ही होने वाली है अब जस्ट। और मेरा भी अब एक दो घर बचा था जहाँ से मैं भी होके अब घर में आ चुकी हूँ फ्रेंड्स। अब मैं थोड़ी देर में नहाने जाऊँगी। तो होली तो ख़त्म हो चुकी है, बच्चे तो अंदर में नहा लिए हैं और देख सकते हो मूड बहुत अच्छा है, थोड़ी इंजॉयमेंट हो रही है। तो बस घर में आ चुके हैं हम लोग।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए क्या हाल बना रखा है मेरा सब लोगों ने। घर में बहुत सारे लोग आए थे, बहुत ज़्यादा होली हम लोगों ने खेला। तो देखिए क्या हाल है। आप लोगों को मैंने दिखाया कि कितने सारे मेरे फ्रेंड्स लोग आए थे घर में, जो कि बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा ही रंग गुलाल, रंग तो नहीं, अबीर गुलाल खेल के बहुत ज़्यादा एक दूसरे को होली कलर लगाए हैं। और मेरा हाल देखिए ऐसा हो चुका है। और जैसे कि अब शाम हो गया तो मुझे अब नहाना पड़ेगा। अब मैं नहा धोआ के फ्रेश हो जाती हूँ।